अस्सलाम वालेकुम friends and welcome back to my channel. तो आज के इस व्लॉग में मैं शुरुआत कर रही हूँ सुबह से। तो सुबह मैं बना रही हूँ बच्चों के लिए लंच बॉक्स। तो यहाँ पर मैंने दिए हैं अनाया को फ्रूट्स यानी कि एप्पल दिए हैं और साथ में मैंने बिरयानी दे दी है दोनों बच्चों को, यानी कि मलिया और रिदा को दिया है शामी कबाब और साथ में भिंडी। और इनके लिए बना दिया था एक पराठा, मतलब दो पराठे बना दिए थे। रात को आटे गूंद कर रख लिया था। और ये जितनी भी चीज़ें मैंने खाने पीने के दिए ये डिनर में जब बनाई थी, जो बच गई थी मैंने रख दिया था कि सुबह मैं गर्म करके दे दूँगी। तो काफ़ी पसंद आती आती हैं इनको इस तरह की चीज़ें, जैसे कि देसी चीज़ें लाइक पराठा हो और कबाब हो, सब्ज़ी हो, इस तरह की चीज़ें रिदा मदे को काफ़ी पसंद है। तो जंक फूड बहुत कम ही लेकर जाती हैं स्कूल में, मतलब मैं चिप्स तो कभी देती ही नहीं, ना चिप्स देती हूँ ना बिस्किट देती हूँ। देती हूँ, कोशिश करती हूँ कि ज़्यादातर उनको हेल्दी नाश्ता ही दूँ, मतलब हेल्दी लंच बॉक्स बना कर दूँ। तो जो भी होता होता है मैं वो नेक्स्ट डे लंच बॉक्स में तैयार करके दे देती हूँ। टाइम भी देखती हूँ क्योंकि मेरे पास सिर्फ एक घंटा होता है सब चीज़ें करने के लिए। तो तीन बच्चों का लंच बॉक्स बनाती हूँ मैं इस एक घंटे में। तो जो जो मुझसे होता है मैं वो वो कर देती हूँ। और फ्रूट्स तो लाजमी मैं देती हूँ, कोई ना कोई फ्रूट्स उनके लंच बॉक्स में जाता ही है, चाहे वो एप्पल हो, सीजनल फ्रूट जो भी होता है घर में वो मैं उनको ज़रूर देती हूँ। साथ में एक मीठा ज़रूर देती हूँ ताकि स्पाइसी खा के जब उनके स्पाइसीनेस लगे मुँह में तो एक मीठा ज़रूर देती हूँ साथ में, जैसे कि कभी मिठाई दे देती हूँ या फिर होममेड कुकीज़ दे देती हूँ।
बच्चे जब स्कूल चले गए तो फिर मैं आ गई किचन में दोपहर का खाना बनाने के लिए। तो यहाँ पर मैं दो चीज़ें बना रही हूँ दोपहर के खाने के लिए। तो यहाँ पर कुकर में मैंने सबसे पहले डाल दी प्याज स्लाइसिस प्याज डाली उसमें और थोड़ा सा उसे ब्राउन कर लिया था मीडियम फ्लेम पर, मीडियम टू हाई फ्लेम पर। उसे गोल्डन ब्राउन कर लीजिएगा क्योंकि काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है अगर आप प्याज को गोल्डन ब्राउन कर लें तो। उसके बाद मैंने इसमें डाला था अदरक लहसुन का पेस्ट और रेड चटनी जो बनती है, लाल वाली चटनी, वो डाल दी थी वन टी स्पून। और इसके साथ मैंने डाला था वन टी स्पून के करीब, मतलब टू टेबल स्पून मैंने बाहर के डाला था टोमेटो प्यूरी की, क्योंकि टमाटर आजकल इतने महंगे आ रहे हैं कि टोमेटो प्यूरी यूज़ कर लें तो ज़्यादा बेटर है, वो सस्ती पड़ती है टमाटरों से। और इसको अच्छे से भून लिया था, तीनों चीज़ों को अच्छे से डाल के भून लिया था मैंने प्याज के साथ। उसमें डालते फिर मैंने कुछ मसाले, हाँ तो मसालों में मैंने बेसिक मसाले डाले थे, जैसे कि नमक टेस्ट के हिसाब से डालेगा, रेड चिली पाउडर डाली थी, धनिया पाउडर डाला था, ज़ीरा पाउडर डाला था, गरम मसाला पाउडर डाला था और ये सब चीज़ें डाल के, मतलब ये चार पांच मसाले जो बेसिक होते हैं वो डाल के फिर से मैंने भुनाई की थी। और मतलब एक दो मिनट मैंने लो फ्लेम पर इसे भून लिया था। थोड़ा सा पानी डाल दीजिएगा, वरना तो ये सूखे मसाले जल जाएँगे। तो थोड़ा सा पानी डालने के बाद मैंने अच्छे से भुनाई करने के बाद अच्छे से जब भुन गया तो इसमें मैंने डाला टू टेबल स्पून भर के पाव भाजी मसाला। ये टेस्ट के हिसाब से डालेगा, अगर आपको टेस्ट कम लग रहा है तो आप तीन चम्मच भी डाल सकते हैं। तो ये नहीं है कि आप दो चम्मच ही डालें, तीन चम्मच भी डाल सकते हैं, क्योंकि सब्ज़ियाँ आप जितनी ज़्यादा डालेंगे उतनी ज़्यादा आपको पाव भाजी मसाला डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैंने कम ही डाली थी सब्ज़ियाँ तो उसी हिसाब से मैं इसमें दो चम्मच डाल रही हूँ, दो से ढाई चम्मच। और सब मसालों को डाल के एक बार भून लीजिएगा फिर से, और जब अच्छी से खुशबू आने लगे मसाले में से तो इसमें कटी हुई सब्ज़ियाँ डालेंगे, जो कि मैं पहले से वॉश कर दी थी। जैसे कि मैंने इसमें फ़िलहाल तो तीन डाली हैं, वैसे तो इसमें और भी सब्ज़ियाँ डलती हैं। यहाँ पर मैंने गोभी ली थी और आलू लिए थे और ली थी मैंने मटर। मटर फ्रोज़न थी, क्योंकि सीज़न नहीं है तो मैंने फ्रोज़न ही यूज़ कर लिए थे। तो आधा कप इसमें मैंने मटर डाली है, एक कप के करीब आलू डाले, एक बड़े साइज़ का आलू ले लीजिएगा, कट कर लीजिएगा। और एक छोटी सी मैंने डाली है गोभी। तो गोभी को भी अच्छे से वॉश करके कट करके डालिएगा और सब सब्ज़ियाँ डालने के बाद अच्छे से एक से दो मिनट लो फ्लेम पर भून लीजिएगा और पानी डालने के बाद रख दीजिएगा कुकर को बंद करके। एक विसल आने के बाद उसे मीडियम फ्लेम पर छोड़ देगा पाँच मिनट के लिए मतलब लो फ्लेम पर छोड़ देगा पाँच मिनट के लिए और फिर गैस बंद कर दीजिएगा। और दूसरे साइड में मैं बना रही हूँ सांभर मसाला। तो सांभर मसाले के लिए मैंने आधा कप लिया है तुअर की दाल, अरहर की दाल भी बोलते हैं इसे। तो मैंने पहले ही भिगो दिया था एक घंटे पहले, पानी में भीगे हुए ताकि अच्छे से ये फूल जाए। साथ ही में आधा कप मैंने लिया है ये मेहंदी सॉरी इमली का पल्प, जिसे मैंने फ्रीज़ कर लिया था निकालने के बाद, ये आधा कप के करीब है। और साथ ही में एक छोटी लौकी ली है मतलब छोटे साइज़ के लिए है लौकी। और एक प्याज ली है बड़े साइज़ की, प्याज ज़्यादा जाएगी इसमें, लौकी कम जाएगी। और साथ ही में एक छोटा सा लिया है बैंगन। तो ये तीन चीज़ें डाली हैं, आप चाहें तो ड्रम स्टिक या जो भी चीज़ें आप डालना चाहें सब्ज़ी में डाल सकते हैं, मतलब सांभर में डाल सकते हैं एज ए सब्ज़ी। जितनी भी सब्ज़ियाँ आप डालेंगे उतना अच्छा टेस्टी सांभर बनता है। तो बेसिक मैं तीन डाल दी हैं, बैंगन, लौकी और प्याज। और साथ ही में सांभर मसाला लिया है तकरीबन चार चम्मच भर के, चार मतलब फोर टेबल स्पून भर के मैंने लिया है सांभर मसाला, क्योंकि इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में सांभर मसाला डालता है, डालते हैं। और साथ ही में अपने रेगुलर मसाले भी डालते हैं, जैसे कि इसमें डलेगा नमक, रेड चिली पाउडर और हल्दी। तो ये तीन चीज़ें रेगुलर अपने मसालों में से डलेगी और सांभर मसाला साथ में डलेगा। तो इसमें सब चीज़ें कुकर में डाल देते हैं, मतलब दाल और लौकी, बैगन और प्याज और ये सब चीज़ें डाल देंगे, लेकिन जो इमली का पल्प है वो एंड में डालेंगे आखिर में खटास के लिए। तो ये सब चीज़ें मैंने डाल दी। इसमें साथ ही में मैंने मसाले भी ऐड कर दिए थे, जैसे कि सांभर मसाला, नमक, लाल लाल मिर्चों का पाउडर और हल्दी। तो बस ये सब चीज़ें डाल के, पानी डाल के इसको चढ़ा देंगे और सब्जियों को गला लेंगे अच्छे से। मतलब एक विसल आने के बाद आप छोड़ देगा पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर। और साथ ही में आप अदरक लहसुन का पेस्ट डालना चाहें तो डाल दीजिएगा थोड़ा सा। और यहाँ पर मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाला था थोड़ा सा। और जो रेड चिली की जो हमारी चटनी होती है वो घर में मौजूद हो तो डाल दिएगा, उसे टेस्ट और अच्छे से हो जाता है, चटपटा सा ये सांभर बनता है। और नमक भी डाल दिया था अपने टेस्ट के हिसाब से। देखिए नमक इसमें ज़्यादा डलता है फ्रेंड्स, दो दो, टू टी स्पून तो मैंने डाला था। अगर आप ज़्यादा सांभर बना रहे हैं तो उसी हिसाब से आप नमक डाल दीजिएगा। शुरू में कम डालेगा, आखिर में टेस्ट कर लीजिएगा और टेस्ट के हिसाब से आप नमक ऐड कर सकते हैं। जब तक सब्ज़ियाँ कुकर में गल रही थी तो मैंने सोचा कि यासिर के लिए मैं एक प्यूरी बना लेती हूँ। तो एप्पल और बनाने की प्यूरी थी तो एप्पल को मैंने स्टीम करने के लिए स्टीमर में डाल दिया था और पाँच मिनट पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया था लो फ्लेम पर ढककर। और जब वो एप्पल स्टीम हो गए थे, फिर मैंने निकाल कर उसे ठंडा किया था मतलब उसके जो एप्पल पीसेस हैं ठंडा करके उसे मैश कर लिया था बनाने के साथ। तो यासिर को मैं आजकल खिलाने लगी हूँ तो वैसे तो मैं सेरेलैक भी देती हूँ, लेकिन इस तरह की प्यूरी होममेड बना कर ज़रूर देती हूँ। और यहाँ पर देखिए जो हमने पाव भाजी का जी भाजी बना रहे थे तो हमने देखा कि कुकर खोल के तो अच्छे से ही गल गई सारी सब्ज़ियाँ, बिल्कुल रेडी था। आखिर में हरा धनिया कटा हुआ डाल दीजिएगा। और सांभर को भी मैंने खोल कर देखा तो ये भी अच्छे से बन गया था। अच्छा फ्रेंड्स, आप देखिए मसाले मैं एंड में डाल रही हूँ। अगर आप ये रेगुलर मसाले बीच में ही डालना चाहें तो इट्स अप टू यू, लेकिन जो कलर है वो दब जाता है, इसलिए मैंने आखिर में डाला। मतलब रेड चिली पाउडर, हल्दी और इमली का पल्प, ये तीन चीज़ें मैंने एंड में डाली थी ताकि इसका जो रंग है वो ख़राब ना हो। अदरवाइज़ आप उसी टाइम डाल देंगे तो, तो हो सकता है कि रंग थोड़ा सा फीका फीका सा लगे, तो आप आखिर में ही डालिएगा। और ये यहाँ पर मैं निकाल रही हूँ पाव भाजी की भाजी और सर्व करूँगी पाव के साथ। इसमें ऊपर से डाले मैंने थोड़ा सा बटर, और आप चाहें तो पकाते टाइम भी बटर डाल सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा आखिर में ही डालती हूँ क्योंकि आखिर में खुशबू और टेस्ट और अच्छा आता है। और साथ ही मैंने दिया था दोपहर में लंच के लिए बच्चों को पाव भाजी और सांभर मैंने बना कर रख लिया क्योंकि डोसे के साथ ही अच्छा लगता है। तो डोसा जब बनाऊँगी तो मैं सांभर सर्व करूँगी। अभी बनाकर मैंने इसको फ्रीज़ कर लिया है और आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं, सांभर को बना लीजिए और जब आपको चाहिए दो दिन बाद तो निकालिए और बच्चों को दीजिए। तो यहाँ पर मैं तड़का लगा रही हूँ सांभर का, जिसमें मैंने डाला है करी पत्ता, थोड़े से ऑयल में करी पत्ता डाला है और सूखी लाल मिर्च और हाफ़ टी स्पून डाला है मैंने सरसों का सीड, मतलब सरसों के सीड डाले हैं और झटपट से रेडी हो गया सांभर। बहुत ही मज़ेदार बना था। और इसमें आप पानी भी डाल सकते हैं पतला करने के लिए, जितना भी आपको पतला चाहिए तो आप पानी डाल के उसे उसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हैं। आखिर में मैंने हरा धनिया डाल दिया था डेकोरेशन के लिए और बन के ये दो झटपट से ये चीज़ें डिनर और लंच के लिए। और देखिए मैंने ये बनाया था बैंगन आलू की सब्ज़ी, इसकी रेसिपी मैं आपको आने वाली वीडियोस में दे दूँगी। काफ़ी मज़ेदार बनी थी ये, क्योंकि हस्बैंड जी पाव भाजी और डोसा वगैरह नहीं खाते तो उनके लिए मैंने ये सब्ज़ी बना ली थी। और दोस्तों बस यहीं तक का था मेरा व्लॉग। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट व्लॉग में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। सी यू सून.